हेलो फ्रेंड्स, मूवीज़ मंत्रा में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज इस मूवी के बारे में मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ, उसका नाम है Trust, जो कि रिलीज़ हुई थी साल 2021 में। यह मूवी फुल ऑन रोमांस और सस्पेंस से भरी है। तो बिना किसी देरी के मूवी के एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। मूवी की स्टार्टिंग एक सस्पेंस होती है जिसमें एक लड़के का हाथ दिखाया जाता है। वह हाथ किसका होता है हमें कहानी में आगे पता चलेगा। उसके बाद मूवी में एक कपल को दिखाया जाता है जिसमें लड़की का नाम होता है ब्रुक और लड़के का नाम होता है ओवेन। ये दोनों हाई स्कूल से रिलेशनशिप में होते हैं, लेकिन अभी इन दोनों का कोई भी बेबी नहीं होता है, जिस वजह से इन दोनों में थोड़ी दूरियां बढ़ने लगती हैं। फिर मूवी में आगे दिखाया जाता है कि ब्रुक एक आर्ट गैलरी चलाती है और उसका एक अंसार नाम का पार्टनर है, जो कि एक अच्छा पेंटर होने के साथ साथ प्ले बॉय भी है और वह अक्सर ब्रुक से फ्लर्ट भी करता रहता है। जब क्रिसमस आने वाला होता है तब ओवेन ब्रुक से उसके साथ हॉलीडे पर चलने के लिए कहता है, लेकिन ज़्यादा काम होने की वजह से ब्रुक जाने से मना कर देती है। यह सुनकर ओवेन थोड़ा निराश हो जाता है और उसने जो टिकट ऑलरेडी मंगवा कर रखी थी उन्हें अपने पास ही रख लेता है, लेकिन उसका फ़ोन वहीं टेबल पर रह जाता है। तभी उसके फ़ोन पर कुछ और टेक्स्ट मैसेज आते हैं जिन्हें पढ़कर ब्रुक थोड़ी परेशान हो जाती है, क्योंकि वे मैसेजेस एक लड़की सारा ने भेजे होते हैं। जब वह ओवन से इस सारा के बारे में पूछती है तो ओवन सारा को जस्ट फ्रेंड बताता है। इस आंसर को सुनकर ब्रुक सेटिस्फाइड नहीं होती है और ओवन पे डाउट करने लगती है। यह बात जब वह अपनी फ्रेंड को बताती है तो उसकी फ्रेंड ओवन को रंगे हाथों पकड़ने का एक रास्ता सजेस्ट करती है। वह सजेशन क्या होता है यह भी हमें कहानी में आगे पता चलेगा। फिर ब्रुक वहाँ से ओवन के पास जाती है। यहाँ आपको बता दें कि ओवेन एक जर्नलिस्ट है। वह ओवेन के पास जाकर कहती है कि अंसार की पेंटिंग को एक बड़ा फिल्म Director खरीदना चाहता है और जिस वजह से उसे अंसार के साथ दो दिन के लिए पेरिस जाना होगा और ना चाहते हुए भी ओवेन उसे जाने के लिए हाँ बोल देता है। रात में जब ओवेन अपने फ्रेंड एडम के साथ बार में जाता है तो वहाँ उसकी मुलाकात एमी नाम की एक लड़की से होती है, जो कि ओवेन से काफ़ी अट्रैक्ट होती है और उस रात वह ओवेन को अपनी बातों में फंसाकर उसके साथ इंटीमेट होती है। जब वे इंटीमेट हो रहे होते हैं तभी ओवेन को उसकी वाइफ का मैसेज आता है और उसी हाथ को दिखाया जाता है जो कि मूवी के स्टार्टिंग में दिखाया गया था, मतलब वह हाथ ओवेन का होता है। ब्रुक ओवेन से कहती है कि वह कल मॉर्निंग में पेरिस से वापस आ जाएगी। यह सुनकर ओवेन को अपनी गलती का पछतावा होता है और वह एमी को अपने घर जाने के लिए कह देता है। जब ब्रुक पेरिस से वापस आती है तो रात में वह अपनी आर्ट गैलरी में एग्जीबिशन रखती है। एग्जीबिशन में अंसार ब्रुक से कुछ ज़्यादा ही क्लोज होने लगता है, जिसे देखकर ओवेन को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। अचानक एमी भी वहाँ पर आ जाती है।
एमी को देखकर ओवेन थोड़ा घबरा जाता है। एग्जीबिशन ख़त्म होने के बाद अंसार एमी के साथ भी फ्लर्ट करने लगता है और उसे सभी से इंट्रोड्यूस कराता है। तब एमी सबके सामने कहती है कि वह ओवेन को पहले से जानती है, लेकिन ओवेन पहचानने से मना कर देता है और वहाँ से चला जाता है। एमी भी उसके पीछे पीछे जाती है। ओवेन एमी से कहता है कि उसने पहले ही मना किया था उससे मिलने से, फिर वह यहाँ क्यों आई। जब वे दोनों बात ही कर रहे होते हैं तभी अंसार भी वहाँ पर आ जाता है और उन दोनों के बीच छोटी सी फाइट हो जाती है। इसके बाद ओवेन अपने घर चला जाता है और एमी दोबारा से ओवेन के पास जाती है। वहाँ एमी ओवेन को कुछ ऐसी बातें बताती है जिसे सुनकर ओवेन शॉक हो जाता है और मूवी फ्लैशबैक में चली जाती है, जहाँ से उसी सीन को दिखाया जाता है जब ब्रुक अपनी फ्रेंड से अपनी प्रॉब्लम डिस्कस कर रही होती है। ब्रुक की फ्रेंड प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए एक एजेंसी का नंबर देती है। शुरू में ब्रुक उस नंबर का यूज़ नहीं करती, लेकिन जब उसे लगता है कि उसका हस्बैंड ज़्यादा ही चीट कर रहा है तो वह उस नंबर को डायल करती है और अगली सुबह एक एजेंट से मिलती है जिसका नाम एमी होता है। एमी वही लड़की होती है जो मूवी में अभी तक दिखाई जा रही थी। ब्रुक एमी से उसके हस्बैंड के अफेयर के बारे में पता लगाने को कहती है और एडवांस में उसे पैसे भी देती है। फिर एमी बाद में ओवेन से मिलती है तो उसे देखकर उससे बहुत ही इम्प्रेस हो जाती है। स्टार्टिंग में तो एमी अपने पार्टनर की हेल्प से अपनी और ओवेन की कुछ ऑडियो और वीडियो क्लिप बनाती है, लेकिन बाद में वह अपना इरादा बदल देती है और ओवेन के साथ इंटीमेट होती है। उधर पेरिस में ब्रुक की डील भी सक्सेसफुल हो जाती है और उसके बाद अंसार ब्रुक के साथ फ्लर्ट करने लगता है, लेकिन ब्रुक बार बार अपने फ़ोन को देखती है और एमी के मैसेज का इंतजार करती है, बट एमी का कोई मैसेज नहीं आता, जिससे वह काफ़ी अपसेट हो जाती है। जब वह पेरिस से लौटती है तो एमी उसके पास आती है और उससे कहती है कि उसका हस्बैंड बहुत ही अच्छा है और उसका कहीं भी अफेयर नहीं चल रहा। ब्रुक एमी से पूछती है कि उसने उसे कोई मैसेज क्यों नहीं किया, तो एमी उसे बताती है कि उसका फ़ोन ख़राब हो गया था, इस वजह से कोई भी मैसेज नहीं कर पाई और सबूत के तौर पर नैपकिन पर ओवेन का ऑटोग्राफ दिखाती है, लेकिन ब्रुक उसकी बातों से पूरी तरह से बिलीव नहीं करती है। उसके बाद मूवी में एक दूसरा फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें ओवेन अंसार से फाइट करके घर आ रहा होता है, तब उसके साथ ब्रुक भी होती है। रास्ते में ब्रुक उन दोनों की फाइट का रीज़न पूछती है और साथ ही वह यह भी पूछती है कि क्या वह एमी को पहले से जानता है। तब ओवेन कहता है कि वो उसकी फ़ैन है और उसने उसके साथ एक सेल्फी ली थी, बस इससे ज़्यादा वह उसे नहीं जानता। लेकिन ब्रुक फिर भी बार बार एमी के ही बारे में बात करती रहती है, जिस वजह से उन दोनों में बहस हो जाती है और गुस्से में ओवेन बता देता है कि वह एमी के साथ इंटीमेट हुआ था। यह जानकर ब्रुक काफ़ी नाराज़ हो जाती है और ओवेन का मोबाइल लेकर अपनी फ्रेंड के घर चली जाती है।
फिर मूवी फ्लैशबैक से प्रेजेंट में आ जाती है। जब ब्रुक ओवन के मोबाइल में सारा के टेक्स्ट मैसेज चेक करी होती है तो उसे पता चलता है कि सारा सिर्फ उसकी एक कलीग है जो उसके साथ अनफेथफुल सेनेटर का पता लगाने में हेल्प कर रही थी। यह पता चलने के बाद ब्रुक को काफ़ी गिल्टी फील होती है और जब वह अपने घर जाती है तो वहाँ एमी और ओवेन को एक साथ देखती है और एमी को वहाँ से जाने के लिए बोलती है। तब एमी ओवेन से कहती है कि ब्रुक ने उसे चीट किया है। फिर ब्रुक एक और फ्लैशबैक में ले जाती है जहां वह पेरिस की उस रात के बारे में बताती है कि किस तरह से अंसार ने उसे सेड्यूस करने की कोशिश की थी, लेकिन उसने ऐसा कुछ भी नहीं होने दिया और कहानी फिर से प्रेजेंट में आ जाती है। मूवी के लास्ट में दिखाया जाता है कि ब्रुक और ओवेन के बीच में सारी गलतफहमियां दूर हो गई हैं और उनका अब एक बेबी है जिससे वे दोनों बहुत खुश हैं। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये movie explanation पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और घंटे के बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा जिससे आने वाले नई वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहे। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ और मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।